एकदम हलवाई जैसी टेस्टी रबड़ीदार ये rasmalai diwali के लिए खास आप सबके लिए, जिसे बनाएंगे हम थैली वाले आधा लीटर दूध से। एकदम हलवाई जैसी टेस्टी और रबड़ीदार ये rasmalai जब हम थैली के दूध से घर पर आसानी से बना सकते हैं तो मार्केट से क्यों खरीदना। तो, तो चलिए देखते हैं इसकी step by step full recipe. तो इसे बनाने के लिए हमें लेना है आधा लीटर थैली वाला दूध, जो हमें मार्केट में बहुत ही इजीली मिल जाता है। दूध को हमें एक पतीले में लेकर गर्म कर लेना है। जब दूध गर्म हो जाएगा तब हम गैस बंद कर देंगे। अब हम इसमें दो चम्मच विनेगर में पानी मिलाकर डाल सकते हैं या फिर आप इसे नींबू डालकर भी फाड़ सकते हैं। इसके लिए दो चम्मच नींबू का रस लेना है और उसमें चार चम्मच पानी डालकर इसमें मिक्स कर देना है, या फिर डायरेक्ट आप इस तरह से भी नींबू डालकर दूध को फाड़ सकते हैं। ये देखिए दूध हमारा फट चुका है। इस तरह का सॉफ्ट छेना हमें तैयार करना है। तो अब हम क्या करेंगे, एक छलनी में कॉटन का कपड़ा रखेंगे और उसमें इसको छान लेंगे। तो आप इस तरह का कोई सूती रुमाल या फिर मलमल का कोई कपड़ा ले सकते हैं और उसमें इस छेने को हम छान लेंगे। छेने वाले पानी को हम अलग रख देंगे, इसको आप काम में ले सकते हो। और जो छेना है इसे हमें दो तीन बार ठंडे पानी से बढ़िया से धो लेना है। तो एक गिलास पानी का हम इस तरह से डालेंगे। छेने को अच्छे से इसकी जो खटाई है उसे हमें धो देना है। तो इस तरह से मसलते हुए छेने को हम ठंडे पानी से धो लेंगे। पानी निचोड़ के हम दोबारा इसे धोएंगे। तो इस तरह से हम छेने को वॉश करते हैं तो नींबू की या विनेगर की जो खटाई होती है वो पूरी तरह से क्लीन हो जाती है। बस अब हमें इसे या तो इस तरह से टांग देना है या फिर इस तरह से निचोड़ कर इसका पानी निकाल देना है। तो ये rasmalai बनाने के लिए छेना हमने तैयार कर लिया है। इसे हम एक थाली में ले लेंगे और हाथ के इस वाले हिस्से से हमें इसे बढ़िया से मसलना है। इसे हमें एकदम चिकना स्मूथ डो की फॉर्म में कर लेना है। इसके लिए हमें पाँच से सात मिनट लगेगी। तो हम क्या करते हैं, पहले rabri चढ़ा देते हैं गैस पर, तो rabri भी हमारी साथ में बन जाएगी। तो पैन में हम पहले थोड़ा पानी डालकर उसको निकाल देंगे, तो इससे तले में दूध जो है वो नहीं लगेगा। अब हम एक गिलास दूध लेंगे, सिर्फ हम एक ही गिलास दूध ले रहे हैं और इसमें चार चम्मच हम मिल्क पाउडर डाल देंगे। इससे क्या होगा, हमारी rabri बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी, बहुत ही जल्दी ये गाढ़ी हो जाएगी। तो आप किसी भी कंपनी का मिल्क पाउडर इसमें ले सकते हैं। तो चार चम्मच मैंने यहाँ मिल्क पाउडर डाल दिया है और इसे मिक्स करके अब गैस पर चढ़ा देंगे। दूध में अब उबाल आने देंगे, बीच-बीच में हम इसे चला देंगे।
जब तक दूध हमारा उबलता है तब तक हम दूसरी गैस पर एक बर्तन में एक कप चीनी डालेंगे और उसमें तीन से चार कप पानी डाल देंगे और इसको उबलने देंगे। गैस की आंच हम इसकी कम कर देंगे क्योंकि अभी हमें छेने को स्मूथ भी करना है और उसके छोटे-छोटे पेड़े भी हमें बनाने हैं। तो इसको अच्छे से मिक्स करके हम छोड़ देते हैं। इसमें हम एक चम्मच दूध डाल देंगे। पीछे से बहुत सारी आवाज़ें आ रही है क्योंकि अभी दिवाली का समय चल रहा है, सबके यहाँ साफ़ सफाइयाँ चल रही है, तो आप उन सबको इग्नोर कीजिए। rabri वाले दूध को भी हम चला देंगे बीच-बीच में। वैसे तो हमने मोटे तले वाला पैन लिया है तो दूध नहीं लगेगा, पर फिर भी हमें बीच-बीच में इसे चलाना है। स्वाद के अनुसार हम इसमें शक्कर डाल देंगे, तो वन थर्ड कप हम इसमें शक्कर डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखना है। दूध में उबाल आने के बाद में अब हम इसमें पाँच छः इलायची का पाउडर डाल देंगे। अब हम इसमें केसर वाला दूध भी डाल देंगे। केसर वाला दूध अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप इसमें फूड कलर का यूज़ कर सकते हैं या आप बिना केसर या कलर के भी बना सकते हैं। तो दोनों चीज़ हमारी तैयार हो रही है rasmalai के लिए। जो rabri होती है वो भी हम साथ में तैयार कर रहे हैं और चाशनी भी हम साथ में ही बना रहे हैं। जब तक ये दोनों बनेगी तब तक छेना है उसको भी स्मूथ करके उसका एक अच्छा सा चिकना डो बना लेंगे इस तरह। और अब हम इसके छोटे-छोटे इस तरह से टुकड़े कर लेंगे और इस तरह से गोल कर कर इसको इस तरह से दबा देंगे। पेड़े की शेप हमें इसे दे देनी है, आप इसको गोल भी रख सकते हैं। तो सभी पेड़े बनाकर हम इस तरह से तैयार कर लेंगे। अगर पेड़े बनाते वक्त क्रैक्स आ रहे हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि छेना हमारा बिल्कुल अच्छे से स्मूथ नहीं हुआ है। तो आप उसे हल्का सा स्मूथ और करिए और उसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। जैसे ही पेड़े हमारे तैयार हो जाएंगे हम इसे उबलते हुए चाशनी में डाल देंगे। अब हम इसे ढककर 15 से 20 मिनट तक पकाएंगे। बीच-बीच में हम इसे चेक भी कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा हमें इन्हें हिलाना डुलाना नहीं है, बहुत ही हल्के हाथ से हम इसे पलट सकते हैं। गैस की आंच को हम शुरू में तेज़ कर देंगे और बाद में हम उसे लो टू मीडियम आंच पर ही पकने देंगे। तो 15 से 20 मिनट में हमारे ये जो रसगुल्ले हैं rasmalai के वो पककर तैयार हो जाएंगे। दूसरी तरफ ये rabri भी हमने तैयार कर रखी है। इसमें हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं कटे हुए, तो मैं काट कर इन्हें भी तैयार कर लेती हूँ। थोड़े से पिस्ता और बादाम मैंने यहाँ लिया है। ये देखिए रसगुल्ले हमारे फूल कर साइज़ में डबल हो गए हैं और, और इनको पकते हुए भी लगभग 18 से 20 मिनट हो चुके हैं। तो ये तैयार है। अब हम इन्हें rabri में डाल देंगे।
तो आप चाहे तो इन्हें पहले ठंडे पानी में डालकर फिर rabri में डाल सकते हैं या फिर मेरी तरह डायरेक्ट भी इन्हें rabri में डाल सकते हैं। वैसे बेस्ट तरीका तो वही है जिसमें हमें पहले रसगुल्लों को निकाल कर ठंडे पानी में डालना होता है, उसके बाद हम निचोड़ कर उन रसगुल्लों को rabri में डिप करते हैं। हलवाई स्टाइल बनाने के लिए मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा केवड़ा जल, से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है rasmalai में। और मैंने इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट्स भी डाल दिए हैं, पिस्ता और बादाम। आप इसमें केसर के रेसे भी डाल सकते हैं, बहुत ही सुंदर दिखती है उससे हमारी rasmalai. इसे हम कुछ देर के लिए फ्रिज में रख देंगे। आप अपने हिसाब से इसे ठंडा कर सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा ठंडी rasmalai अच्छी लगती है तो आप इसे थोड़ी ज़्यादा देर फ्रिज में रखें। बाकी आप इसको थोड़ी सी देर फ्रिज में रख दें क्योंकि मौसम अभी ठंडा है, चेंज हो रहा है, तो बहुत ज़्यादा ठंडा हमें नहीं खाना चाहिए। तो जब ये हल्का ठंडा हो जाएगा तब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो आप भी diwali पर बना सकते हैं ये थैली वाले दूध से एकदम हलवाई जैसी टेस्टी रबड़ीदार rasmalai. वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।